दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल हिंदी 24 सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज अभी सब्सक्राइब करें और पाए हमारे लेटिस्ट वीडियों की जानकारी. मुकेश अमबानी ने मंगलवार को रिलायंस जियो को लेकर एहम ऐलान किये. उन्होंने कहा एक अप्रेल से जियो टैरिफ प्लान शुरू किया जाएगा, येकिन देश में वॉइस कॉल और रोमिंग फ्री ही रहेगी. हम एक मार्च से अपने कस्टमर्स के लिए जियो डाटा मिलेगा. आठ सवाल जवाब में जाने, जियो यूजर्स को अब किस तरह का फाइदा होगा? क्विज, पुराने और नए ओफर में क्या फर्क है? अग जियो न्यू इयर ओफर में मौजुदा कस्टमर्स को 31 मार्च तक इंटरनेट डाटा के साथ वोइस कॉलिग, वीडियो कॉलिग, रोमिंग फ्री है. लेकिन एक अप्रेल से 99 रुपे वन टाइम पे कर प्राइम में प्राइम मेंबर्शिप लेनी होगी और हर महीने डाटा यूज के लिए 303 रुपे देने होंगे. यानि आपको पहले महीने में 402,99,303 रुपे देने होंगे. इसके बाद हर महीने आपके 303 रुपे लगेंगे. ख्विज नया टैरिफ प्लान कब से लागू होगा? एक अप्रेल से शुरू होगा. ख्विज प्राइम मेंबर्शिप और जियो न्यू येर ओफर में क्या फर्क है? प्राइम मेंबर्शिप लेनी के बाद आपका हैपी न्यू येर ओफर मार्च 2018 तक के लिए बड़ा दिय बतादे की रिलायंस जियो ने दिसंबर में एपी न्यू येर ओफर लाँच किया था. इसमें एलान किया था कि नए पुराने यूजर्स को 31 मार्च तक चार जी इंटरनेट के साथ वोईस कॉलिग, वीडियो कॉलिग, फ्री रोमिंग मिलेगी. ख्विज प्राइम मेंबर् लाँच की जाएगी. उन्हें एक और साल के लिए न्यू येर ओफर यानी फ्री सर्विस मिलेगी. ख्विज प्राइम मेंबर्शिप स्कीम को आप कैसे ले सकते हैं? अग माई जियो एप, वेबसाइट या फिर स्टो के जरिये यह मेंबर्शिप ली जा सकती है. जियो प्र पर नए ओफर्ज मिलते रहेंगे. ख्विज जियो मेंबर्शिप स्कीम काप तक रहेगी? 31 मार्च 2018. ख्विज और क्या फाइदा मिलेगा? अग प्राइम मेंबर्श को 10,000 रुपे के सालाना वैल्यू वाली डिजिटल कॉंटेंट की मेंबर्शिप 31 मार्च 2018 तक फ्री मिले एक एक सो सत्तर दिन यानी 6 महीने से वक्त में जियो ने 10 करोड से ज्यादा कस्टमर्ज जोड़ें. इस लिहाज से हर सेकंड में 7 कस्टमर्ज जोड़ें. दो हर महीने जियो यूजिज ने 100 करोड गिगाबाइट स्टार्ट है. कैसे हमें जियो जो दो हर मार्च बड़ें. श स्टमर्ट हो दो कि क 안내ते कुझे जैंगाम चμο चक भ氣लिघ एक Guardians 3 a 2. 2. 3. 5 पर प्रिता से ने 100 कार्ग 1. 2. 3 प्राच दो. कैंट इसांग जो चूँआए. इसांग 4.1.